हाय एवरीवन, फ्रेकल्स एक कॉमन प्रॉब्लम है जिसमें हल्के ब्राउन डॉट्स, बहुत छोटे छोटे ब्राउन फ्लैट डॉट्स चेहरे पे बन जाते हैं। तो ये इस तरह की pigmentation होती है जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो ये यूजुअली सन एक्सपोज्ड एरियाज़ में होते हैं और इस तरह की ब्राउन डॉट्स अगर हैं तो इसको किस तरीके से ट्रीट कर सकते हैं और प्रिवेंट कर सकते हैं कि ये बार बार ना हो, इस बारे में मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो फ्रेकल्स क्या होते हैं? ऐसे फ्लैट ब्राउन डॉट्स चेहरे पर या और सन एक्सपोज्ड एरियाज़ पर, हाथों पर अगर बनते हैं तो ये यूजुअली सन एक्सपोजर की वजह से होते हैं। और ऐसा क्यों है कि कुछ लोगों में ये ज़्यादा होते हैं और कुछ लोगों में ये उतने नहीं बनते, तो ये क्यों है? तो ये इसलिए है क्योंकि ये हमारी स्किन की टेंडेंसी है फ्रेकल्स बनने की। तो जिन लोगों की टेंडेंसी है फ्रेकलिंग की, उन लोगों में फ्रेकल्स ज़्यादा आसानी से बनेंगे और बाकी लोगों में वही लाइफस्टाइल पे फ्रेकल्स नहीं बनेंगे। तो फ्रेकल्स क्यों बनते हैं? फ्रेकल्स सन एक्सपोजर की वजह से बनते हैं। तो उतनी ही धूप में कुछ लोग जाएंगे तो उनको फ्रेकल्स नहीं बन रहे, लेकिन अगर जिनको बन रहे हैं फ्रेकल्स उनको कम समय के लिए सन एक्सपोजर पर भी अपने चेहरे पे ये फ्रेकल्स और ब्राउन डॉट्स बन सकते हैं। जिनको है टेंडेंसी उनमें अगर सन एक्सपोजर उतना नहीं है तो भी घर के अंदर रहने से ट्यूबलाइट, बल्ब, माइक्रोवेव की रोशनी, लैपटॉप की रोशनी, मोबाइल की रोशनी, इन सब से भी स्किन में pigmentation हो सकती है। तो इसलिए घर के अंदर भी ऐसे लोगों को काफ़ी ध्यान रखना है अपनी स्किन का। तो अब ये क्या होते हैं, क्यों बनते हैं, वो हम देखते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि सन एक्सपोजर से बन रहे हैं, तो ये मेलानिन पिगमेंट है जो हमारी स्किन के अंदर डिपॉजिट हो रहा है और जिसकी वजह से अलग-अलग तरह की पिगमेंटेशंस होती हैं, जैसे कि फ्रेकल्स एक तरह की pigmentation है। मेलानिन पिगमेंट दो तरह के होते हैं, you melanin और फियो मेलानिन। जिन लोग में डार्क हेयर हैं या उनकी डार्क आइज़ हैं या डार्क स्किन कलर है, तो ऐसे लोगों में you melanin ज़्यादा होता है। और जिन लोगों का कलर लाइट है, कॉम्प्लेक्शन लाइट है, आइज़ का कलर लाइट है, बाल ब्लॉन्ड हैं, रेड हैं या ब्राउन हेयर हैं, ऐसे लोगों में फियो मेलानिन ज़्यादा होता है। You melanin skin को बहुत अच्छे से यूवी रेडिएशन से प्रोटेक्ट करता है, इसलिए you melanin जिनका ज़्यादा है, यानी कि डार्कर स्किन कलर या dark eyes, dark hair colour, ऐसे लोगों में क्योंकि यूवी रेडिएशन से प्रोटेक्शन ज़्यादा है, इसलिए ऐसे लोगों में फ्रेकल्स उतने ज़्यादा नहीं बनते। और जिन लोगों में लाइट कॉम्प्लेक्शन है, light eyes, light hair colour, इन लोगों में you melanin उतना नहीं है, यूवी रेडिएशन से प्रोटेक्शन उतनी नहीं है, फियो मेलानिन ज़्यादा है, तो ऐसे लोगों में फ्रेकलिंग के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये तो हुई बात कि किसी क्यों ऐसा हो रहा है कि किसी में फ्रेकल ज़्यादा बन रहे हैं और किसी किसी में फ्रेकल्स कम बन रहे हैं, और ये जेनेटिक टेंडेंसी हो सकती है, फैमिली हिस्ट्री हो सकती है।
अब क्या करना चाहिए कि फ्रेकल्स उतने ना बने, हमारे हाथ में क्या है, हम क्या वो लाइफस्टाइल चेंजेस कर सकते हैं जिससे कि फ्रेकलिंग कम हो। तो इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सनस्क्रीन इस्तेमाल करना, रेगुलरली यूज़ करना और सही सनस्क्रीन यूज़ करना। नॉर्मल सनस्क्रीन से फ़ायदा नहीं मिलेगा, फिज़िकल सनस्क्रीन ही यूज़ करना होगा। फिज़िकल सनस्क्रीन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, ज़्यादा अच्छी, ज़्यादा लंबी सन प्रोटेक्शन देते हैं, तो यही सबसे अच्छे रहेंगे फ्रेकल से हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए, यूवी रेडिएशन से हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो फिज़िकल सनस्क्रीन में प्रॉब्लम यह है कि लोग कहते हैं कि बड़े चिपचिपे होते हैं या इनमें वाइट कास्ट बहुत ज़्यादा होती है, तो आपके लिए बहुत सारे अच्छे टिंटेड फिज़िकल सनस्क्रीन्स हैं जिनमें फाउंडेशन जैसा कलर है, वो वाइट कास्ट भी नहीं देंगे। और आजकल बहुत अच्छे ऐसे फिज़िकल सनस्क्रीन्स हैं जिनमें जो चिपचिपे भी नहीं हैं, बहुत मैट फिनिश के हैं, तो आप ये सनस्क्रीन इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पर भी मैंने एक अलग वीडियो बनाई है जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करेंगे, तो वहाँ से आप सही physical sunscreen, tinted physical sunscreen अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। तो फिज़िकल सनस्क्रीन लगाना ज़रूरी है, एक बार लगाने से फ़ायदा नहीं होगा, तो हर तीन चार घंटे में सनस्क्रीन लगाएं। सिर्फ चेहरे पे लगाने से नहीं होगा, सारे सन एक्सपोज्ड एरियाज़ पे लगाना है, गर्दन पर, हाथों पर, सब जगह जहाँ भी अगर आपने फुल स्लीव्स नहीं पहना है, जहाँ भी सनलाइट पड़ रही है वहाँ लगाना है। ऐसे लोगों में जहाँ फ्रेकलिंग की टेंडेंसी है तो घर के अंदर भी फिज़िकल सनस्क्रीन लगाना है। और ऐसे लोगों में जैसे कहा जाता है कि फ्रेकल्स गर्मियों में बढ़ जाते हैं और सर्दियों में वैसे फ्रेकल्स थोड़े फेड हो जाते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी कि ऐसे लोगों में सर्दियों में भी बारह महीने आपने फिज़िकल सनस्क्रीन लगाना है और बार-बार लगाना है और घर के अंदर भी लगाना है। तो ये तो हुई सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आप कर सकते हैं, जो आपके हाथ में है अपनी स्किन को फ्रेकलिंग से बचाने के लिए। दूसरी चीज़ ये है, है कि आप सही चीज़ें लाइफस्टाइल का इस्तेमाल करें, जैसे कि आप धूप में अगर निकल रहे हैं तो फुल स्लीव्स पहनें, अम्ब्रेला लें, कैप पहनें और अपनी स्किन को जितना ज़्यादा धूप से बचा सकते हैं और जितना हो सके तो मास्क पहने, स्कार्फ पहने, ताकि जितना ज़्यादा मैक्सिमम आप अपनी स्किन को कवर कर सकें, ताकि डायरेक्ट सनलाइट आपकी स्किन पे ना पड़े। उसके अलावा कुछ चीज़ें जो आप कर सकते हैं, जैसे कि बहुत अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स आजकल अवेलेबल हैं। इन एंटीऑक्सीडेंट्स में बीटा कैरोटीन होता है, तो ये खाने से भी हमारी स्किन में बहुत अच्छी, ये ओरल सनस्क्रीन्स की तरह होते हैं, तो बहुत अच्छी सन प्रोटेक्शन होगी बीटा कैरोटीन खाने से। तो ये एंटीऑक्सीडेंट्स आप खा सकते हैं ताकि जिन जगह को आप सनस्क्रीन लगा के प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे वहाँ पर भी आपकी स्किन सनलाइट से प्रोटेक्टेड रहे। अब ये तो हमारा हुआ कि जो हमारे हाथ में है। इसके अलावा अगर अब फ्रेकल्स हो चुके हैं तो अब हम क्या करें कि फ्रेकल्स कम हो जाएं। तो ऐसे में बहुत अच्छी क्रीम्स अवेलेबल हैं, glycolic acid, lactic acid based creams, जो आप यूज़ कर सकते हैं जिनसे आपकी pigmentation, dullness, uneven skin tone better होगी। इन क्रीम्स पर भी मैंने एक वीडियो बनाई है सेफ skin lightening क्रीम्स की, जिनमें बिल्कुल भी स्टेरॉयड या हाइड्रोक्विनॉन नहीं है, तो ये क्रीम्स आप ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ प्रोसीजर्स हैं जो डर्मेटोलॉजी क्लिनिक्स में किए जाते हैं, जैसे इन्हीं ग्लाइकोलिक एसिड्स और लैक्टिक एसिड की फिनॉल्स की T C A trichloroacetic acid की पील्स की जाती हैं, उनसे भी ये फ्रेकल्स लाइट हो सकते हैं। अब बात करते हैं सबसे अच्छा ट्रीटमेंट और सबसे सेफ़ ट्रीटमेंट क्या है फ्रेकल्स का। तो सबसे अच्छा, सबसे सेफ़ ट्रीटमेंट फ्रेकल के लिए रहेगा क्यू स्विच लेज़र। तो क्यू स्विच लेज़र एक टेक्नोलॉजी है, एक लेज़र है जिससे हम फ्रेकल्स को बर्न करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि ये पेशेंट हमारे पास आई थी जिनको बहुत ज़्यादा फ्रेकल्स थे और इसमें हम नंबिंग क्रीम लगा के छोड़ते हैं आधे घंटे के लिए। उसके बाद आपका फेस एनेस्थेटाइज हो जाएगा ताकि आपको प्रोसीजर के दौरान बिल्कुल कंफर्टेबल रहे, पेन भी ना हो। उसके बाद हम लेज़र से, क्यू स्विच लेज़र से एक एक फ्रेकल को अलग अलग से बर्न करते हैं। बर्न करने के बाद तीन चार दिन तक थोड़ी रेडनेस और स्कैबिंग रहेगी। उसके बाद ये स्कैब्स झड़ जाएंगे और आपकी नॉर्मल स्किन वापस आ जाएगी। अगर बहुत ज़्यादा फ्रेकल्स हैं या बहुत डीप, बहुत ज़्यादा डार्क कलर के फ्रेकल्स हैं तो हो सकता है कि आपको दो तीन सेशंस लगें, या फिर हो सकता है आपके डर्मेटोलॉजिस्ट आपके फ्रेकल्स के ट्रीटमेंट को क्यू स्विच लेज़र को केमिकल पील से ऑल्टरनेट करना चाहें और अच्छे रिज़ल्ट के लिए, तो ये आप करवा सकते हैं। और जैसे कि आप स्क्रीन पे देखते हैं कि ये हमारी पेशेंट जिनका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आया फ्रेकल्स में और ये धीरे धीरे करके फेड हो गए। इसके बाद आप इस रिज़ल्ट को मेंटेन कर सकते हैं फिज़िकल सनस्क्रीन लगा के और सेफ skin lightening क्रीम्स का इस्तेमाल करके। अब यहाँ पे एक बात और समझनी ज़रूरी है कि फ्रेकल सिर्फ़ और सिर्फ एक कॉस्मेटिक प्रॉब्लम है, ये कोई बीमारी नहीं है। सिर्फ अगर ये देखने में अच्छे नहीं लग रहे, अगर आपको ये साइकोलॉजिकली बॉदर कर रहे हैं, अगर इससे आपका कॉन्फिडेंस कम हो रहा है और आप कॉस्मेटिकली इनको हटाना चाहते हैं तो आप फ्रेकल्स का ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो इसे लाइक कीजिए और अगर आप किसी को जानते हैं जिन्हें फ्रेकल से रिलेटेड कुछ स्किन इशू है तो उन्हें ये वीडियो शेयर कीजिए। और स्किन और हेयर से रिलेटेड ऐसे और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारा यूट्यूब और इंस्टाग्राम हैंडल है dadu medical center और डीएमसी ट्राइकोलॉजी। और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। अगर स्किन और हेयर से रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। अगर आपके कुछ सजेशंस हैं या आप चाहते हैं कि किसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊं तो वो भी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। मैं और मेरी टीम आपके सारे सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेगी। Thanks for watching.